नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों को तीन विभाग के बारे में बताने वाला हूं जहां पे भर्तियां आई हुई है, यानी कि रिक्रूटमेंट आई हुई है। और इन सभी भर्तियों में, ठीक है दोस्तों, इन सभी भर्तियों में ऑल इंडिया के कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो। मिनिमम क्वालिफिकेशन आप अगर 10th पास है ना, ये 10th पास के आधार पे भर्ती है। ऑल इंडिया का ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट हो गई है दोस्तों। इन्हीं भर्तियों के बारे में बताने वाला हूं, चाहे फीमेल कैंडिडेट हो या मेल कैंडिडेट हो, सभी इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। तो आज इस भर्ती के बारे में दोस्तों इस वीडियो में, चाहे एज क्राइटेरिया, बहुत ज्यादा एज का बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं हमारा एज इतना है, हम फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो बहुत सारे बातें इस वीडियो के माध्यम से इन सभी भर्तियों के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। बस मेरा एक ही मांग है, वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है। साथ ही साथ चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नई अपडेट से जुड़ जाइए दोस्तों। देखिए, ये तीन विभाग में पहला विभाग है दोस्तों AAI CLAS, यानी कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के तरफ से cargo logistic and allied services के तरफ से नई भर्ती आ गई है। ओनली 10th पास दोस्तों, ओनली 10th पास है और पद का नाम है ट्रॉली रिट्रीवर। ठीक है दोस्तों, पद का नाम ट्रॉली रिट्रीवर है। ठीक है, टोटल पोस्ट की बात करें तो 105 पदों पे 10वीं पास भर्ती आई है। और इस भर्ती में एज क्राइटेरिया की बात करें तो 18 से 27 साल मांगी गई है। एससी एसटी 5 साल का छूट देगा दोस्तों, ओबीसी 3 साल का छूट देगा। बहुत सारे भर्तियों में दोस्तों 23 24 साल या 25 साल से ऊपर नहीं मांगता, लेकिन इसमें अगर आप 10th पास है ना तो आपको देख लीजिए 18 से 27 साल है जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए। ठीक है, एससी एसटी 5 साल छूट, ओबीसी 3 साल एज में छूट है दोस्तों। ठीक है, क्वालिफिकेशन की बात करें तो ओनली 10वीं पास क्वालिफिकेशन है। अगर आप 10वीं पास है, साथ ही साथ 10th पास के अलावा एक चीज और मांगा गया है आपका फिजिकल फिट, तो फिजिकल फिट आपको रहना जरूरी है दोस्तों। ठीक है, आपका आंख सिक्स बाई सिक्स है या तो आप चश्मा पहन के भी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, और विदाउट चश्मा वो नियर विजन आपका एन फाइव होना चाहिए, बस इतना ही है और कुछ नहीं है। और फिजिकल में तो प्राय प्राय सभी फिट ही है दोस्तों, इसमें पीडब्ल्यूडी वालों के लिए सीट नहीं है, सीधा सिंपल सी बात है दोस्तों। ठीक है, फीस की बात करें तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को ढाई सौ रुपया है। एससी एसटी और ऑल कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट को फीस में जीरो जीरो रुपया है, यानी कि फीस में छूट कर दिया है दोस्तों। ठीक है, यानी कि सभी कैटेगरी के फीमेल कैंडिडेट को। अप्लाई डेट की बात करें तो 2 अगस्त से स्टार्ट हो चुकी है दोस्तों, 31 अगस्त इसका लास्ट डेट है। और इस भर्ती में अगर आप चयन हो जाते हैं ना दोस्तों, तो इसमें आपको 21,300 के आसपास आपको सैलरी मिलेगा। ठीक है, बहुत अच्छी है दोस्तों। और साथ ही साथ ये, ये भर्ती में ना दोस्तों, अगर आप आ, फॉर्म अप्लाई करते हैं तो आपको जो पोस्ट कहाँ मिलेगा दोस्तों, तो ये चेन्नई में है दोस्तों, चेन्नई एयरपोर्ट चेन्नई का दोस्तों। ठीक है, मैं सीधा सिंपल से लोकेशन भी बता दे रहा हूं आप लोगों को।
तो बहुत अच्छी भर्ती है दोस्तों। अगर आप 10वीं पास है ना तो किसी के कहने में मत आइए, आप फॉर्म फिल कर दीजिए और कुछ नहीं रखा गया है, बस आप अगर सिलेक्शन हो जाते हैं ना दोस्तों तो इक्कीस हजार तीन सौ आपको पर मंथ सैलरी मिलेगा। इससे बढ़िया चांस आपको और नहीं मिलेगा। मेन बात, इसका बेसिक सैलरी दस हजार है, ठीक है। इसका बेसिक सैलरी कितना है, दस हजार है। तो एच आर ए वगैरह बहुत सारा अलाउंस आप लोगों को दिया जाएगा, वो सब मिला करके इक्कीस हजार तीन सौ होता है दोस्तों। और ये जो अलाउंस वगैरह सब कुछ दे रहा है वो आपका दस हजार बेसिक सैलरी के आधार पे दे रहा है, तो इक्कीस हजार तीन सौ हो रहा है, ठीक है दोस्तों। notification में कंप्लीट इसके बारे में जानकारी दे दिया है, तो ये फर्स्ट है। अब इसके बाद मैं आप लोगों को बता देता हूं ये notification आपको कहां मिलेगा। ऑलरेडी मैंने तो teligram चैनल में डाल दिया है ये notification, लेकिन इसके अलावा भी मैं आप लोगों को एक जगह और बताऊंगा जहां से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा विभाग है, दूसरा विभाग है दोस्तों पोस्ट ऑफिस की तरफ से बहुत बड़ा खुशखबरी। पोस्ट ऑफिस की तरफ से अब कितने पदों पे भर्ती आई तो आप सभी को तो पता है, पोस्ट ऑफिस में GDS जिसमें रिटर्न एग्जाम नहीं होता, तीस हजार इकतालीस पदों पे भर्ती आई है 10वीं पास वाले बच्चों के लिए, ठीक है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो 18 से 40 साल मांगी गई है, लेकिन अगर आप एस सी एस टी पांच साल, ओबीसी तीन साल। फीस की बात करें तो फीस सबको पता है कि पोस्ट ऑफिस में ईडब्ल्यूएस, ओबीसी और जनरल ये तो आप लोगों को सौ रुपए लगता है, लेकिन एस सी एस टी और फीमेल कैंडिडेट जीरो जीरो है। ये बात आप जान लीजिए, बहुत अच्छा चांस है दोस्तों। ये भी इसमें किसी भी प्रकार का रिटर्न एग्जाम नहीं है। अगर आप 10th pass है और परसेंट अच्छा है तो जरूर आप अप्लाई कीजिएगा। ये ऐसा मौका आप लोगों को नहीं मिलेगा सरकारी जॉब के लिए, ठीक है। क्वालिफिकेशन ओनली 10th pass है दोस्तों। अप्लाई डेट की बात करें तो 3 अगस्त से ऑलरेडी स्टार्ट हो गई है, 23 अगस्त 2023 लास्ट डेट है। करेक्शन की बात करें तो करेक्शन देखिए, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, ऑनलाइन फॉर्म फिल करने के टाइम बोर्ड के नाम, माँ पापा का नाम या डेट ऑफ बर्थ या फिर जो सब्जेक्ट का मार्क्स होता है, ये सब करेक्शन मतलब गलत डाल देते हैं। तो करेक्शन का इसके लिए ऑप्शन भी है, तो करेक्शन का ऑप्शन आपको 24 से 26 अगस्त यानी कि 3 दिन का टाइम दिया जाएगा दोस्तों। तो ये भर्ती भी बहुत अच्छी है, इसमें अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट हो गई है दोस्तों। और अगर इसमें सैलरी कितना मिलेगा ये आप जानना चाहते हो तो ए बी पी एम, ठीक है, ए बी पी एम में मान लीजिए 16,000 के आसपास आपको बन जाएगा दोस्तों, 16,000 के आसपास, ठीक है। और बी पी एम 18,000 के आसपास आपका बनेगा दोस्तों, ठीक है। इसमें मतलब आपका बेसिक सैलरी ए बी पी एम का कितना है, 10,000, बी पी एम का 12,000, ठीक है। लेकिन अड़तीस परसेंट, बयालीस परसेंट हो गया है अभी तो सेंट्रल गवर्नमेंट में, तो 42% आपको डीए वगैरह मिला करके इतना कुछ होता है दोस्तों।
ठीक है, इसमें रूम रेंट वगैरह भी कुछ कुछ देते हैं, तो आप इस भर्ती में जरूर फिल कीजिएगा, चाहे ऑल इंडिया के कैंडिडेट हो, मेल फीमेल दोनों हो, सभी अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट पे। और बहुत अच्छी, सबसे बेस्ट जॉब अगर बोलूंगा तो GDS की जॉब है दोस्तों, टेंशन फ्री। अगर आप कोई गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं हायर लेवल की, तो इस विभाग में अगर आपका चयन हो गया तो उसके बाद आप धीरे धीरे अपना तैयारी करते भी रहिएगा दोस्तों, इससे बढ़िया चांस आप लोगों के पास नहीं है। ठीक है, तो ये दो भर्ती तो बता दिया, दोनों 10वीं पास लेवल की भर्ती है। अब तीसरा भर्ती आप लोगों को बताने वाला हूं, तो ये तीसरा भर्ती आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है दोस्तों। तीसरा भर्ती हालांकि 10वीं पास नहीं है, 10वीं के अलावा अगर आप 10वीं पास हो तो एक और उसके साथ क्वालिफिकेशन मंगाया, वो सब आगे आप लोगों को बताने वाला हूं। और ये जो भर्ती है ना वो EMRS के तरफ से, यानी कि एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल की तरफ से, ठीक है। तो ये नया रिक्रूटमेंट है दोस्तों, इसमें मतलब ऑलरेडी एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल में जो 18 अगस्त 2023 लास्ट डेट रखी गई है, उसी भर्ती में आप लोगों को मैं बताने वाला हूं। पोस्ट 1801 है जो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। बाकी तो टीचर की पोस्ट है, तो टीचर में तो आप सभी को पता है कि बीएड वगैरह ये सब मांगता है, ग्रेजुएशन, तो आप लोगों के पास अगर नहीं है तो आपके पास ये भर्ती में जरूर अप्लाई कीजिएगा। तो ये जो पहला पोस्ट है ना JSA, यानी कि जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट, ठीक है, सात सौ उनसठ पदों पे भर्ती है दोस्तों, 18 से 30 साल एज रखी गई है। और उसके बाद लैब अटेंडेंट 373 पद पे भर्ती है, अठारह सौ तिहत्तर, ये 18 से 30 साल एज रखी गई है दोस्तों। लेकिन आप एस सी एस टी है तो 5-5 साल की छूट, ओबीसी है तो 3 साल की छूट रहता है दोस्तों, आप सभी को पता है। और उसके बाद हॉस्टल वार्डन छह सौ उनहत्तर पदों पे रिक्रूटमेंट आई है, 18 से 25 35 साल आप लोगों का एज मांगी गई है दोस्तों। सेम वही है, एस सी एस टी 5 साल, ओबीसी 3 साल छूट है दोस्तों। फीस की बात करें इस भर्ती में तो जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस एक हजार रुपए है, S C S T zero zero है दोस्तों, ठीक है। तो ये रिक्रूटमेंट में भी जरूर फॉर्म फिल कीजिएगा। क्वालिफिकेशन की बात करें तो लैब अटेंडेंट में 12th पास मांगी गई है, जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट में 12th पास है, और हॉस्टल वार्डन में अगर आप कॉलेज पास है, चाहे वो कोई सा भी हो, बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, कुछ भी आप ग्रेजुएशन के अंतर्गत आता है, आपका डिग्री में आता है, तो आप जरूर इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और अप्लाई डेट इसका 18 अगस्त 2023 लास्ट डेट है, यानी कि इसमें फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो गई है। और ये तीनों विभाग की भर्ती का लिंक मैंने और डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो डिस्क्रिप्शन आपको कहाँ मिलेगा, देखिए मेरे चैनल में मेरा वीडियो अभी चल रहा है आप लोगों के सामने, उसके नीचे में मोर का ऑप्शन लिखा है, वो मोर के ऑप्शन में क्लिक कीजिए, नीचे APPLY LINK पोस्ट वाइज नाम लिख करके आप लोगों को दे दिया हूं दोस्तों। पहला तो ये दे दिया AAI, ठीक है। उसके बाद दूसरा में POST OFFICE GDS है, तीसरा में, अ, EMRS का है दोस्तों। ये भर्ती है ना आप लोगों को बहुत अच्छा एक, एक प्लेटफॉर्म देगा। आप अगर इसमें लग गए ना तो आपका तो, आपका तो जिंदगी बदलेगा ही बदलेगा, साथ ही साथ आपके परिवार वालों का भी जिंदगी बदलेगा। जरूर इसमें ट्राई कीजिएगा ये भर्ती में दोस्तों। किसी भी प्रकार का समस्या आ रहा है तो कमेंट में जरूर कमेंट कीजिएगा। पहले मैं नंबर देता था दोस्तों, लेकिन कोई कोई बच्चे क्या करते हैं पता है, 12 बजे रात में, 2 बजे रात में, 1 बजे रात में ऐसा भी फोन करने वाले हैं, तो इसके वजह से मैं नंबर हटा दिया। उसके लिए बहुत बहुत मैं माफी चाहता हूं आप लोगों के लिए दोस्तों। और दोस्तों मैं बता दूं आप लोगों को ना कोई भी कुछ भी बोलता है तो बोलने दो। मुझे भी हमेशा एकदम, मैं जब उस इस भर्ती का लिंक दे दिया, हर कुछ बता दिया, फिर भी फेक, तो मैं उन लोगों को इग्नोर करता हूं दोस्तों। कोई उल्टा सीधा कमेंट या गाली करते हैं मैं इग्नोर करता हूं। आप लोग भी अपने जिंदगी में एक चीज ठान लीजिए कि कोई भी कुछ गलत आप लोगों को बोल रहा है तो आप अगर आप सही हो तो आप अपने रास्ते में चलते जाइए, ये बात आप जान लीजिए दोस्तों, ठीक है। दुनिया का काम ही है बोलना, वो बोलते ही रहेंगे, आपको सुनाते ही रहेंगे। अगर आप सुना तो आप डाउन होंगे, अगर आप सुन के इग्नोर कर दिया, अपना रास्ते में आगे बढ़े तो आप जरूर पास होंगे, ठीक है। और एक दिन बहुत ही सही जगह पहुंचेंगे दोस्तों, ठीक है। और तैयारी करते रहिए, तैयारी मत छोड़िएगा, क्योंकि नई नई भर्तियां आने वाली है दोस्तों, और रेलवे वगैरह सभी में, क्योंकि 2024 लोकसभा की चुनाव है तो इससे पहले आप लोगों के लिए भर्ती आने वाली है, तो आप जरूर अभी पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, अच्छा से तैयारी कीजिए। और जो बोल रहे हैं ना उनको बोलने दो, आप अपना सुनो बस, ठीक है दोस्तों। तो आज के वीडियो में बस यहीं तक। वीडियो को जरूर एक लाइक कीजिएगा, आपका एक लाइक हमें मोटिवेशन देता है दोस्तों। और साथ ही साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। नई नई भर्तियों की अपडेट आपको हमेशा मिलेगी दोस्तों, एक मार्गदर्शन के साथ में, एक मोटिवेशन के साथ में। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई गवर्नमेंट जॉब, नई sarkari Naukri के अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।